बारसोई के कचना ओपी के प्रांगन में वॉलीवॉल मैच का आयोजन किया गया जिसमें कुल आठ टीमों ने भाग लिया जिस मैच का बुधवार को फाइनल मुकाबला गौवागाओं भरसिस कटोरा के बीच खेला गया जिसमें गौवागाओं की टीम ने जीत हांसिल की कि इस कुमार के नेतृत में इस खेल का आयोजन किया गया था इस खेल के माध्यम से लोगों के बीच यह संदेश दिया गया कि समाज में जितने भी प्रकार की बुराईया हैं उन बुराईयों को खत्म करने का एक जरिया खेल जगत है खेल के माध्यम से लोग एक दूसरे से मि खेल के प्रती लोगों को जागरुक रहना अच्छी बात है कचना ओपी के प्रांगन में आयोजित एक खुबसूरत मैक्च का जो आयोजन किया गया वो सराहनी है आगे बारसोई के DSP ने ओपी परवारी का अभार ब्यक्त करते हुए कहा कि ऐसे ही लोगों को जागरुक करते रहें और समाज को जोडते रहें खेल को खेल की भावना से देखा जाना चाहिए साथ ही आपसी दुस्मनी जो भी है उन सभी को भुला कर खेल के प्रती जागरुक रहें यही समाज की खुबसूरती है आज फाइनल मैच में आपका हारी पोखड का टीम विजयता घोशत किया गया है और उपविजयता धावा टोली के हुआ है हमको ही कहना है कि कोई भी दो पार्टी दो खेलता है तो एक आदमी जीतता है कर भाड़ता है कोई उसे मतलब नहीं है और यह आपका जो हम लोग का खेल है अनुसासन का है और लगता है कि हमारे पुलिस डिपार्टर मिलेटरी में सब गुरू यह आपका खेलारी से बाली हो रहा है और हम देखे हैं दोनों का है टीम का परदसन बुद्किष्ट रहा है आयोजित वोलीवोल मैच में बिघोर पंचायत के मुख्या मुझवपर हुसेन उप मुख्या अमन कुमार सिकारपूर पंचायत के मुख्या अबन अनसारी, कमरोल पंचायत के मुख्या मुहमद अहमद और बसलगाउ पंचायत के मुख्या संजीब कुमार सहीद कई घन्यमान लोगों ने इस खेल का लुपत उठाया मुहमद मिनारोल न्यूज लाइफ बारसोई झाल